हेलो फ्रेंड स्वागत आपको मेरे यूटूब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे टर्कोना जोल वजाइनल किरिम के बारे में दोस्तों अगर बात करें टर्कोना जोल वजाइनल किरिम की तो ये सिर्फ महिलाओं के लिए यूज किया जाता है और ये उन महि करने के लिए यूज किया जाता है तो इस वीडियो में हम जानेंगे पूरे डिटेल में तरकोना जोल वजाइनल क्रीम के बारे में इसके और क्या-क्या फायदे हैं डोज कैसे लेना है किस तरह से लगाना है साइड इफेक्ट क्या हो सकता है लगाने के बाद कितने रुपेक पूरी जानकारी देने वाला हूं आप वीडियो को लास्त तक देखें कि सबसे पहले बात कर लेते हैं तरकोना जोल के बारे में तो 0.8% डाला गया है वेड़ बाई-वैलू तो यह जो है एक एंटि-फंगल दवा है बाकि जैसे एंटि-फंगल की दवा होती है इत्रा कोन इत्रा करें को सकते हैं अगर बात करें इसके प्राइश के बारे में तो आपको जो दस ग्राम का है कुछ करीब करीब आपको 110 रुपया 120 रुपय में मिल जाएगा डिपेंड रहता है कि कौन सी कंपनी का है तो कंपनी की हिसाब से आगे पीछे प्राइज इसकी हो सकती है आप बात कर लेते हैं कि इसका यूज क्या है तो देखो जो इसका यूज है यह सारी प्रोब्लम होती है सबसे जादा खुजली होगी वहाँ पर जलन महसूस होगा दर्द होगा जब इंटर कोस करेंगे तो मन नहीं करेगा दर्द होगा उसके अलावा कभी कभी वाइट डिश्चार्ज भी आने लगेगा ब्लीडिंग भी होने लगेगी और वहाँ पर ब दूरिन के लिए जाओगे तो बहुत ज़्यादा जलन करेगा वहाँ पर हमेशा अनकमफरडबल फिल होगा उसके लावा आपका डैरिया हो सकता है और वाइट डिश्चार्ज है भी हो सकता है तो यह सब साइड इफिक देखने को मिल सकते हैं इस क्रीम को लगाने के बाद आप बात कर लेते है कि और लगाना कैसे है इसको अनदर आपको अंदर आपको और यहाँ पे डाल के लगाना है में जब आप उस्तरह से यहां पर आप्लिकेटर भी दिया होता है के में इस ने उबादे कौने लुग सप आपको मृड़़िक लाशा में लाफ दिन में यह त तोड़ दे और दो से तीन दिन देखें आपका जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा दोस्तों अगर बात करें सेफटी की तो यह सिर्फ माइलाओं के लिए है पुर्सों का कोई भी यूज नहीं है बच्चों का भी कोई यूज नहीं है और यह उन लोगों को है जिनको यह प्रॉब्लम हुए है वोलवा वजानल कंडियासिस या बोल सकते हैं प्रवेट पार्ट में खुजली इचिंग हुआ है तो उन सब के लिए है बाकी और इसका सेवन कोई ना करें और करने से पहले एक पर अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले ले तो यह पूरी जानकारी थी टरकोना जोल वजानल क्रीम के बारे में आई होप मैं आपको समझा पाया हूँ आज की वीडियो में इतना ही मिलता हूँ अगली वीडियो में